Hello friends, welcome back to Anika creative idea. आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये मेरा नारंगी का प्लांट है। इसमें बहुत सारे नारंगी के फल लगे हुए हैं और अभी भी इसमें नई नई कलियां आ रही हैं जिससे कि नए फल आएंगे। और फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है ये chikoo plant. ये देखिए, इसमें एक chikoo का फल भी लगा हुआ है फ्रेंड्स। और ये प्लांट मुझे वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में मिला है। ये एक grafted chikoo plant है, इसलिए मैंने इसे लिया कि इसमें फ्रूटिंग जो होगी वो बहुत ही जल्दी होने लगेगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इसकी रीपॉटिंग को दिखाऊंगी और इसके सॉइल मिक्सिंग किस तरह से करें उसे भी बताऊंगी, साथ ही इसके केयर की पूरी जानकारी भी दूंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल बटन को ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने grafted chikoo plant इसलिए चूज़ किया क्योंकि इसमें फ्रूटिंग जो है वो बहुत जल्दी होने लगते हैं। बट अगर आप चाहें तो इसके बीज से भी इसके प्लांट को ग्रो कर सकते हैं, लेकिन उसमें फ्रूटिंग होने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। हो सकता है इसकी फ्रूटिंग पाँच से दस साल में हो या उससे भी ज़्यादा समय लग सकता है, इसलिए मैंने इस grafted प्लांट को चूज़ किया।
तो फ्रेंड्स, अब चलिए हम इस प्लांट को रीपॉट करते हैं। और रीपॉट करने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए सॉइल मिक्स तैयार करेंगे। और सॉइल मिक्स में मैं ये देखिए कंपोस्ट खाद का यूज़ करती हूँ और ये हमारा मिट्टी है। इसके अलावा मैं इसमें रेत को भी मिक्स करूँगी। ये देखिए, ये हमारा रेत है और रेत की मात्रा को मैंने थोड़ा कम लिया है। आप चाहे तो इसमें रेत की मात्रा को थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। और मैंने अपने मिट्टी में पहले से ही बोन मिल को मिला कर रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब ये देखिए, ये हमारा pot है और ये pot लगभग बारह इंच का है। और फ्रेंड्स, ये हमारा pot जो है वो पहले से ही इसमें एक प्लांट मैंने लगा कर रखा हुआ था, पर अब वो प्लांट ख़राब हो गया तो उसको मैंने निकाल कर मैं इस chikoo के प्लांट को लगा रही हूँ। और ये देखिए, इसमें ये जो होल है उस पर हम इस दिए से इस होल को ढक देंगे ताकि हमारा जो मिट्टी है इस होल में भरकर इसके ड्रेनेज होल को ख़राब ना कर सके।
अगर किसी pot का ड्रेनेज होल ख़राब रहता है तो उससे प्लांट की मिट्टी का पानी बाहर नहीं निकल पाता, जिसकी वजह से प्लांट्स के जो रूट होते हैं वो सड़ने लगते हैं और प्लांट बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसलिए हम इस pot के ऊपर कुछ कंकड़ या कुछ ऐसा चीज़ रख देते हैं जिसकी वजह से मिट्टी इसके अंदर घुसकर इसे ब्लॉक ना कर सके। इस तरह से नारियल के छिलके को रखना ये ऑप्शनल है, आप रख सकते हो अगर आपके पास है तो वो और भी अच्छा रहेगा। बट अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसके ऊपर डायरेक्ट मिट्टी डालिए। अब हम सॉइल मिक्स तैयार कर लेंगे और इसमें इन सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स करेंगे।
तो फ्रेंड्स, अब हम इस चीकू के प्लांट को इस ग्रोइंग बैग से बाहर निकाल लेंगे और अपने pot में इसे शिफ्ट करेंगे। ये देखिए, ये मैंने इसे इस तरह से बाहर निकाल लिया है और इसकी मिट्टी थोड़ी टाइट लग रही है क्योंकि इस ग्रोइंग बैग में ये काफ़ी टाइम से मुझे लगता है रहा होगा। तो अभी मैं इसके मिट्टी को थोड़ा तोड़ दूँगी जिससे कि ये इसके रूट्स जो हैं वो हमारे जो बनाए हुई मिट्टी है उसमें अच्छे से ग्रो कर सके। फ्रेंड्स, ये देखिए, इसमें जो रूट्स हैं वो काफ़ी अच्छे से ग्रोथ किया हुआ है इस प्लांट का। और अब हम इसे अपने pot में शिफ्ट कर रहे हैं। इस तरह से इसको हम इसमें लगा देंगे और इसके ऊपर से इस मिट्टी को डालेंगे। और फ्रेंड्स, मिट्टी डालते समय इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि अगर आपका प्लांट grafted है तो उसमें मिट्टी जो है वो ग्राफ्टिंग जहाँ से हुई है वहाँ से एक से डेढ़ इंच छोड़ कर ही करिए। इसमें जो है grafted वाला भाग थोड़ा बाहर दिखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इसे हम किस तरह के सनलाइट में रखें। फ्रेंड्स, इस प्लांट के ग्रोथ के लिए धूप की बहुत ज़रूरत है, तो इसे आप ऐसे जगह रखिए जहाँ सात से आठ घंटे की अच्छी धूप आती हो। आप इसे अपने आउटडोर में रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि इंडोर में उतनी अच्छी धूप नहीं मिल पाती है। बट अगर आप इसे इंडोर में ही रखना चाहते हैं तो इंडोर में भी इसे ऐसी ही जगह रखिएगा जहाँ कम से कम छः सात घंटे की अच्छी धूप मिल सके। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इनमें वाटरिंग की। फ्रेंड्स, अभी विंटर टाइम चल रहा है तो विंटर टाइम में आप इसे दो से तीन दिन में एक बार पानी दीजिए और समर टाइम में आप इसे रेगुलर पानी दे सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसकी केयर के लिए एक बात का और ध्यान रखिएगा कि इसके मिट्टी की कुड़ाई टाइम टाइम पे करते रहिएगा और इसमें दो से तीन महीने में एक बार बोन मिल को भी डाल दीजिए जिससे इसका ग्रोथ और भी अच्छा हो सकेगा। बोन मिल को अगर आप दो से तीन महीने में डालते रहते हैं तो इसे और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके अलावा आप इसमें गोबर के खाद को भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मैं आगे भी ऐसे ही क्रिएटिव और जानकारी वाली वीडियोस आपके लिए लाती रहूँगी। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, साथ ही बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.